रोकांजो योगेरितने योगिस्ताने ने धारेत धे प्रमाणे करवांवामा आवे तो ते योग्या नाणा के आजन के वाई मनी मैनेजर आवां खड़ा मुता हुटा मारी समय नुके छे आने आतना एपिसोड मा इवाज मुता साथे हुँ प्रीती तलाल आपनों स्वागत क करूछू मनी मैनेजर माज आपड़े वाद करीशू बैंक ना व्याददर एक्स्टरनल बैंच मांग साथे लिंक थशे 1st October थी तो एशू छे अने शू आना थी लोन पर के विरितनी असर पर शे पर समझी शू अने दर्शकों ना सवाल पढ़ रेशू ताजी तर माज तमा पांग माटे तेमना व्याददर ने एक्स्टरनल बैंच मार्क साथे लिंक करवू फरजयात करवा माव अनियम थी आपना जिवा लोकोत जिमने लोन लीधी छे तेमना व्याज दर्मा केकलो फरक पड़ी शके छे ते समझी शू अने शू हवे लोन लेवी शू सस्ती बंच अनिया तमाम बाबत अंगे आचे आपरे विस्तरोत चर्चा करी शू चर्चा मापरे साथे जोड़ा आचे परनेंशल एक्सपर्ट अनव पंडिया अनव जी स्वागत छे ने आपरे जो यू अटू के थोड़ा च वखत पहला आर बीया अटू के ऑक्टोबर वान थी जे जे जे लोनना रेत नकी था शे एकस्टरनल बैंचमार्क ने आधारे था शे तो फरस्त QU वैस्ट च्चे के एशू चे एकस्टरनल बैंचमार्क श्यु चे अने Sekt reportedly कई-कई लोननने आ उट्ट शे आरे ऑने गाली तस अड़ा है कै पहली ओक्टोबर थी, कोई पंड बैंक च और ने पैस्टार्ण प्रकार्नानों लोन आपती हुए तो था मने पर्सनल लोन मरती होय, हाउसिंग लोन मरती होय। कार लोन मरती होय। वद्दीज प्रकारनी लोन पहली अड़िगक करें ल२ुपकर tennis 계rite, कोई पना बैंक आप jogo Гोई एक्सटनल बेंचमार्क जोड़े लिंक करवा मावे अवे पहला अत्यार्थ दीके हुआतू के आरबी आई ये आ दिशामा बात आग करेली पान खाली पब्लिक सेक्टर बैंक है अने अमल मा मुखवानू शरू करी दिदेलू अने चाउद पंदर बैंक होए अलेडी आने अमल मा मुखवानू शरू क करी दिदेलू पान अवे एक कंपलसरी थे यूज और कोई पंद बैंक होए तेने अवी ते एक्स्टरनल बेंचमार्क जोड़े लिंक करी पड़े आपना अवे समझे के एक्स्टरनल बेंचमार्क एटले से नॉर्मली जारे कोई बैंक लोन फिक्स करतू होए त्यारे ये पोता नी सिती जोए तारण के बैंक एक बाजो दी पैसा होबा करें डिपोजिट होए बॉर्विंग्स होए बीजा बॉंड्स ने बदू होए और ये नो जे खर्चो था एमने एनी सामें ए लोन आपे और ये लोन नो प्राइसिंग एमना कॉस्ट आप फंड्स ने आधार पहला थो एलोगों भेंक्स एक पोता नो बेंचमार्क रेट नक्की करता था और ये बेंचमार्क रेट कई रीते बैंक बदले कई रीते नक्की करें इना पर बहुत समझनमत इसी अड़ीया बाजीनल कोस्ट आफ लेंदिंग रेंज़िंगुरें और फंड्स ने ये पर य कोस्ट आवे तेने मार्जिनल कोस्ट केवाई ये नवा फंड नो जे इमने कोस्ट आवतो है ए प्रमाने ये लोको रेट नक्की करता था अने पछी जे तमने लोन आपे एना पर आधारी दोती इटले आ बदा जे पहला जे नक्की तरकामा आवता था बेंचमार्क ए बैंक प नक्की करती ती ये ऐथा बैंक नो आपर पूरो कंट्रोल अतो इतला माते इने इंटर्नल बेंचमार्क के वामा होता था अवे एर बी आई कीदूचे के तमें बैंक पोता नो बेंचमार्क ने पन बाहर एक common बैंचमार्क हुई तेनों तमें उप्योग करो अवे जारे ए बार्नु एक benchmark कावी जेले कि बार्नु को एक figure हुए कि जेने लईने bank नक्की करूँ पड़े तो ये बधा जोई सके अनि नोट ओली बधा जोई सके पर बैंक नो एना पर कोई control रहतो नथी अवे RBI ये चार वस्तू की दी छे कि तम्ये एक्स्टरनल बेंचमार्क रेट तरीके नक्की करी सके एक छे रेपो रेट रेपो रेट ये रेट छे कि जे बैंक तेमनी RBI तेनी दर मॉनेटरी पॉलिसी मा नक्की करे छे कि आप रेटे बैंक RBI पास थी फंड्स लेसे और RBI ने एक फंड्स आपे एटले रेपो रेट एक थाई गियो पच्छी त्रॉन महिना नो ट्रेजरी बिल चे एनो रेट छो महिना नो ट्रेजरी बिल नो रेट के एक संस्था चे कि जे आब दापकाना रेट बाहर पाड़े चे एक वी जो बेंचमार्क बाहर पाड़े तो इनो तमें लई सको छो इतले आ चार बेंचमार्क RBI कि दूचे तमारे अमाथीच कोई एक नो उप्योग करवो पड़े अवे बहु सस्तों ने समझवा माटे सराल सौथी सारो जे बेंचमार्क चे एचे रेपो रेट कारण के बदद जाने चे एमां चेंजिस थाए बदद जे लोकोई ए जुवानू रहे चेंजिस थाए यह कारण के आज लिंकिंग करवा मावे चेंजिस थाए इना थी तो रेट बदलाव पर असर थाईचे एमारो रेट एकटूली सेट कारण के दूचे अने एज लोकोंने जावू भी हशे पड़े एप शौट मां तमारे सम्झावगू होई, लोको ने इक उनर ऑउन नागी जाए, अथे लोकों पर एक माईन मां रही जाए, हावे एक्टरनल बेंचमार्क तौ आपे जो हुआ करो कहे कही रीते नकी थाई थाए, अथिया नीजी प्रोसेस छे, जे रिते रेत नकी थाई छे, एक रिते थाई छे अने जो external benchmark ने जारे दोको link कर छे त्यारे कही रिते थाई तो ए समझावो हो है quickly, तो कही रिते तम्हें समझावेते हैं? जे लोन छे ते कहां तो इंटर ना कोई benchmark जोड़े link छे, कि जे समय समय पर बैंको बदले छे, कि MCLR rate जोड़े link छे, MCLR rate जारे बदलती होई तो 10 महीने बदलवो पड़े छे, तर महीने MCLR rate मा बदलाव थाई, और जो तमारी लोन ए रेट जोड़े link थाई, तो पच्छी तमार reset period पर पन तमारों लोन बदलाए, तो अत्यारे 10 महीने, जो MCLR rate बदलाए, तो इनी असर तमारा लोन पर पड़े, अवे बैंको पासे यह फरज जात ना थी, कि 10 महीने बदल वीच पड़े, पन बैंक गमे त्यारे बदली सक्या, अवे अत्यारे क्यों थाई चे, आर भी अवे तम पच्छीस बेजिस पॉइंट नो तमने बैनिफिट मले ओ के ना मले ओ, और मले ओ तो क्यारे मले ओ, क्यारे मले ओ, क्यारे मले ओ, क्यारे बदलाए, तो इस अवे बदलाए, अत्यारे नी स्थिती आचे, अनि समें, external benchmark मां के उचे, कि RBI यह काई रिज के दर, त्र एक्स्टरनल रेट आवे, त्यारे कोई चोईसद मती रहतो, जारे यह बदलाए, त्यारे मने बदलवू पड़ से, यह आउता समय मां आ सिस्टम बनी जासे, तो आपड़े एम मानी शकाए के, सपोज, बैंक जे भी method फॉलो करे चे, external benchmark माटे, जे आपड़े चार गणा वी यह, एवरी थ्री मन्स चेंज करी शक्षे, जे थ्री मन्त नो पीरियोड आपयो छेज, ना, यह किवम जो, एट लीस त्रौन महिना मां एक वार तो बदलवू पड़ से, एटले ओछो समय मां मानो के, त्रौन महिना मां बे वार अर्बिया नी पॉलिसी आरे, अने मां बे बार बदला हो थाया, तो बनने बार बैंक के बदल वो पड़ से, जे आरे पन अर्बिया, पन ए अफको, ए लोको जो, ए बैंक, जो आर्बिया रेपो रेट ने फॉलो नथी करती है, जे बेंचमार्क, तो पछी शू थाशे, तो बानो के त्रौन थ्री मन्त ट्रेजरी बि आर्बिया रेट चेंज करा पड़े, पन थ्रौन महिना में एक वार तो चेंज करवो पड़ से, साथी, सपोज आपने गानिये के चलो, आर्बिया एक एक एग्जांपल लेए, कि रबिया रेट चेंज करें, पछी कंज्यूमर ने पासान करता, किटी वार लाक्षे, कि आपने आम देखा, देखाई शके के आपने बेनेफिट मड़े हो, और जे एलोको ये लिदो, एकलो सेम बेनेफिट आपने मड़े छे के नहीं, एक एर रेट आपने चेंज करता है, अवे तो कोई क्वेस्टन ना थी, वेंचमार्क मानो तम्हें रेपो रेट चोड़े लि अपने बेनेफरे दाँ क्याया। पर बूकवार के उदाई चे के, बेंचमार्क रेट पर बदलाई जाई चे, बैंक अवे कदाच रेट पोतानों बदले चे, पर जो तमाई रिसेट पीरिएड फॉर एक नोच चाह महीना होई, तो छो महीना सुरी तमने लाब जोआ कदाच मुझे निक, इटले अने माटे जा तारे लोन लेता हुए, तारे लोको व्याजनो दर जोए, यहना पर अधू धू धू ध्यान के इंद रित करें चे, पर फ्लोटिंग रेट लोन माँ इंपोर्टन वस्तू सूच है, कि तमने फ्लोटिंग रेट नो बेनिफिट मढ़वा हो जोए, इटले आ कंडिशन बहू तो रेट नीचे आज़ी रहा है, पान जारे रेट वद से, त्यारे सेम वस्तू रिवर्स माँ था से, एटले कि तमारी लोन मा रेट दिमे दिमे करता है, एक जाटके वदवा माँ से, जे वी री ते रेपो रेट वद से, फर एक्जामपल, एक्स्टरनल बेंच माँ तो, एनी, जोडे जिद्धो तमारो रेट वदवा माल से, और रेट वदवा नी असर बहुत क्लियर होई छे, तमारो ये माई बदलातो न थी लॉंग टर्म लोन मा, पान इनो जे पीरियड बाकी वई छे ते वद्तो जाई छे, एटले आ एक साइलन्ट इम्पैक्ट अनी आवे फर एक्जांपल तमारो हाउजिंग लोन हाई, और हाउजिंग लोन मा, बैत्राण वा रेट मा कपात थाई, तो तमारो ये माई तो एटलो ज रहे छे, पन मानो के अड़ार वरस तमारी लोन ना बाकी होई तो सड़नी सोड वरस थाई जाए, पन ए जरीते जारे रेट वद अने क्यारे लोन पते छे बद्दू तमें मागी सको छो, जो अनलाइन तमें एक्सेस करी सकता हो, तो याकू वर्किंग हाई चेज, कारण के बहु इजी हाई चे तमार मार जोवा, इटले आ आसर पन तमें जोई सको छो, पर हमना जे लोको ये लोन लिदी होई, अने इमना लोकुमेंट से लोको चेक, अफकॉस अवे क्विकली बदा चेक कर शे के रिसेट पीरियड इमा खितलो छे, तो अने आप फ्लोटिंग रेट्स पर बेनिफिट मर शे, जेनो फिक्स रेट हाई, इने तो आमा कोई फरक पढ़वानों न थी, एउ कही शेक है, ना फिक्स रे रेट नी लोन करवी होई, तो तम्हें चेंज करी शको छो, जो तमने आगर जाता, बेनिफेशल थतू होई तो, पर जे फ्लोटिंग रेट से, ने इमना डॉकुमेंट्स चेक करी ले जवाज होए, के रिसेट पीरियड कितलो छे, कांके जे रिसेट पीरियड हाई, प्रमा तो अशु, एवो कोई प्रावधान चे के बैंक चेंज करी शके रिसेट पीरियड, आम तो तम्हें एक बार अगरीमेंट साइन करें, तो ये अगरीमेंट वैरेड जायना का पीरियड माते, पने इन्हों ये मीनिंग नाथी के कोई बार बैंक चेंज नाथी करती, बैंक से सको जो, पने इने माते बैंक तैयार थवी जोए, एक पार्टी के के मारे हो करूँ जे नाथी था ये नहीं, बैंक के फाइनेंचल इंस्ट्यूशन नी पॉलिसी पन अवी जोए के बदली सके, ये माँ था ही चे, आनके अनेक वार बैंक नोट ओनली आउप्रकार पन करी सके, तो लोन अग्रीमेंट होए, इमा एक चेंज करी ने, एक एड करूँ पड़े शाए, जे तुझे लोन धरावता होए, फ्लोटिंग रेत नी, तो इमने वे तरण वस्तु चेक करी ले भी जोए, कि तमारो री सेट पीरिएड खितलो छे, ए प्रमाने जो तमारे तमारा बैंक मैनेजर साथे वाद कर भी होए, तो भी तमें करी लोने समझी ले जो के कही रीते थावानुचे, कांकि आप 1st October 2019 थी आ रूल लागू पर शे, आ एक्स्टरनल बैंचमार्क साथे बैंक्स लिंक अकर शे, ने पच्छी ए रीते तमारा रेत्स ने अफेक्ट थ अनिव जी खाली आ प्राइवेट अने पॉब्लिक सेक्टर बैंक्स माटे ज लिंक थाशे के अन्बी एफसी माटे पण आ रूल लागू पर शे, आ तियारे तो जे बैंकों ने इंस्ट्रक्शन आ पीच मां बैंकों पर आ लागू पर से, कांके आर भी आये अमने कितू छे पन जारे मुटाभाग नी लोन साप्रकार्नी हुए तो एन्बी एफसी आ रिते जाये तो इमा कोई नवाई नहीं रहे कांके एक बार मार्केट प्रेशर था हिजा है, मार्केट माजे इक स्टांडर था जाये परमाने पछी मुटाभाग ना प्लेयर्स इमनी रिते बदू करता होई छे करने केमने पन बिजनेस लूज आउट नथी करो इटले ये लोगो में भी फॉलो करशे ये मार्केट मां रेट्स प्रिवेलिंग ये स्टांडर्ड प्राक्टीस थी जाए पछी बद्धा ये फॉलो करें छे अने खास करीं जारे आप जो अत्यार तमें जो तो ये लेंडर्स चे ये मां साउथी मोटा प्लेयर्स आउजिंग फाइनेंस इंस्टिटूशन्स चे जमांए HDFC नों समावेश्ताई छे LIC आउजिंग फाइनेंस चे बदा चे अने बैंक्स चे बैंक्स मांई पहली ऑक्टोबर थी लोको ना मन मा ये विचार ना रहो जोए क्या अथी मारो रेट चेंदे जाने ना कि external benchmark जोड़े link चे टले सिधो मारो rate गटी जासे कैम कांके जहरी तेल को सेट करें चे इंपोर्टन चे ले for example तमें आजे external bank मार्क रेपो रेट लोग तो तमारी लोन सिधी कि तमने चोट अकां साड़ा चोट अकां नहीं मुले जहरे bank नक्की करती होए कि कई रेट चार्च करो तो जे external benchmark चे स्टार्टिंग पॉइंट चे तो यह ना उपर पछी यह लोको एक spread मुख्या जे अन्य spread बे टका अडी टका त्रॉंट टका साड़ा त्रॉंट टका तो यह मा कोई कैप ना राखवा मा आवे कारांके ए बैंक तमने जोई ने नक्की करें चे एक तो एजे आको spread होई छे यह मां बेह मुख्या कारान अंदर काम करें चे एक तो एक बेजिक spread तो राखे चे चोट अगा को लोन आपे निले बैंक नो फंड मानों के cost of fund साथ थाड़ा साथ है तो यह minimum आट तो राखे पछी तमारों क्रेडिट स्कोर जुए और तमारों क्रेडिट स्कोर खराब होई तो इनो जे basic spread होई इनी उपर वधर एड़ करें कानके तमें एक जोखमी customer बनी जाओ अन्या इंपोर्टन वस तुझे के अमा यू जरूरी ना थी के बद्धा customer ने ओचाज रेट लोन मोरे तमने कदा तमें लोन लेवा जाओ तमारों क्रेडिट स्कोर खराब होई तो तमने बदारे तो तमने नौ टकाई पर चार्ज करे और पच्छी external benchmark जहां बद्ला से तमारों रेट बद्ला से अत्यारे सुझे बद्धानों फोकस इमना पर चेके मारों रेट बद्ला से और याद राखो कि तमारों ओरीजिनल रेट इंपोर्टन चे और बीजी वस तु क्या रेट वधी पन सक्के चे इतले यह वधवानों पन तमाए एक प्रोवीजन राखी ने चाले उन नहीं था कि आखो वखत रेट घटो जासे खास करीने जारे तमारी 15 वरस 20 वरस नी हाउजिंग लोन है तो रेट 3-4 वखत नो मीनिमूम यह समाईकाराम वद्ध से बराबर छे तो आँ बद्धाज पॉइंस याद राखवा घणा चरूरी अत्यारे फॉलिंग रेट से तो आपड़े इन्हों एडवांटेज लई शकिये छे पन इट डिपेंस के तमारा तमें कितला रेट लोन लीधी हती ने ए प्रमाने जे पन वद्धगर थाई छे तो ए रेट मां थाशे नहीं के आर्बी आये जे रेट नखी करियो कि साड़ा पांच रैपो हाऊखो तो हैँ मा तमने फरक पर शे तमारी लोन कितला र्यत्नी जे प्रमाने रेशियो मां तमारी लोन खरसे अनिह डिफर था पोर्सें टू परसें ए लेफंट फ्रक घह च्यरानिपांद थार्चण ओर्तम हिड़ा आंढ तमारोरान हूं परसेंटोफें प्रेडिय। आपनों स्वागत छे ने हविले शुदर्शकोना सवाल ने आ सवालोना जवाब आप पापी साथे जोड़ाया छे फिनेंशल एक्सपर्ट अर्नव फंड या अर्नव जी जे पहलो इमेल आवेव छे नागा भाई आंबल यानो हमने लग्यों छे के SBI mutual fund मां SIP थी ते वह रोकांड करे छे ने आ रोकांड शुद इमने सारा रटन आपी शक्षे इमने सवाल छे अने साथे इंपर पुछु छे के जो ब्ल्यू चिप मां सारा रटन मड़ी शके तो ते त्या फिर भी शके के रोकांड करी शके जी जो SBI mutual fund मां तमें रोकांड करता हो तो इना अनेक फंड होई चे debt fund होई चे equity fund होई चे इटले तमारी जरूरियाद प्रमाणे तमें फंड लिधू होई तो इना काम कर से अवे return आपपानी कोशिश तो दरेक फंड कर से पंड मार्केट मां situation के वी चे ए प्रमाणे तमने फाइनली सू मले चे अधारीत रेशे debt मां तमारी expectation राकू जोए के steady rate of return मले पन बहु ना मले equity मां return मां मुटा प्रकार मां वद्गट थासे अने इने लिदे तमने अमुक समय मां negative return पन जोई सको चो पन तमें जो लांबा समय मांटे राको तो usually तमने सारू positive return जोआ मले चे अवे SBI ना अनेक प्रकार ना equity fund से जो तमें SBI blue chip fund नी बाद करता हो तो आ फंड large cap stocks मां रुकान करे छे अने large cap stocks ना performance प्रमाने एमा सुझे के एमा volatility थोड़ी ओछी होई चे कानिके large cap stocks मां इतली मोटी मोटी वद्गर थती नाथी पन एमा risk पन थोड़ू ओछू होई चे as compared to other equity तमें एमा पन पैसा गुमावी सको चो पन आ प्रकार ना fund थोड़ा वदर स्टेडी होई चे अटले एमा पन लॉंग मारे तमील राक हुआ तो एमा रिटःने अपेक्षा राकी सको चो तो बंचा माय देखावा नं थी इमां घणीबदी साइकल आउशे, प्लास जशो, माइनस जशो, पन जो लांबा टाइम माटे हाशे, तो तमारों जरूर थी एक फाइदो लेखा शे, आने लॉंग टर्म इटले के आमें छोथी साथ वरश नो टाइम फ्रेम एट लीस्ट कईये छे, साथे आस बीजो जे सवा मंजूर एहमद नो तेमने लख्यों चे कि तियो पी एच्डी स्टूड़न छे, छोवीस वरश नी तिमनी उमर चे, आने तिमने पंदर थी वीस वरश माटे रोकान करवू छे, तो ते वो पुछी रहा चे कि कि कया शेर मा रोकान करवू जो ये, इमने सला मांगी चे, जो पहला तो तमारे पंदर थी वीस वरेच माटे रोखान करू हूए, तो एन अकी करूँ जोए, कि सैने माटे करूँ छे, केटलो तमारो गोल चे, अने पछी इन अकी करूँ जोए, कि तमें कियो माध्यम आने माटे इनो उप्योग कर सो, जो तमें शेरबजार ना जानकार हो तम्हें शख्याब कर सकता हो, तम्हें कमपनी ने फालोय करी सकता हो, अन्य माटे तम्हें समध हैं, तम्हें al Brooklyn festival समी करी सकता नहीं हो। तम्हें मियूटिल फंद सहारोर ले जो है कारिके mutual fund मह एक professional fund manager है जहें बदू मैनेज करें जहें अवे प्रकार्णा तमारे स्टॉक लेवा जोए यह तमारे तो अवर्वाल तमारों पॉर्टफोलियो डेवलप करवा तमारे लाज कैप मीड कैप स्मॉल क्या बदा बेगा करवा जोए ओर पीरिल ऑफ टाइम एक समय लागे छे थोड़ों मुति रामानी जी राजेश्ची आपनों सवाल पूछो हाँ अर्नस्था नमस्कार साइब मनें हमारी बती जी ने दसला कुपया बक्षी साब पानी चाहा है जे हलो जी सवाल पूछो आपनों मारी बती जी 29 जन्वरी 20 ने मेजर थाई जासे आनी इंकम ब्रदर साथे क्लब जे एटले चालू वरस मां एक लब थासे अन्य पची एक वार नेक्स्ट यर थी जारे एक मेजर थाई जासे त्यार पची एनी जे इंकम छे ते ए पुतानी हेड नाम नीचे एमनू पुतानू रिटर्न फाइल करी सक्से पार कारण के आ वरस मां अजी ए माइनर छे तो ए आ वरस मां एजी क्लबिंग थासे अनू इंकम नू जे तो आ वरस मां अजी क्लबिंग थासे कान के माइनर छे नेक्स यर थी चेंज थाई शाके छे ब्राया नवजी घणो आप हार तमारो मारे साथ है जोड़ावा पदर परस्नल फाइनस ना तमारा सवाल इतले के लोन, क् इंशोरेंस बचेत रुकान वगे रेने लगता तमारा सवाल तमें अमने मुखली शको चो तमारो नाम शेर उमर अने पोल नंबर साथे इमेल करो अमने मनी अट nw18.com पर फेस्बूक पर लखो अमने facebook.com slash cnpcवजार पर अने tweet पंकरी शको चो twitter.com slash cnpcवजार उपर ना साथे इज मनी मैनेजर ना एपिसोड माँ अट लूज पाच्छा मरेशो नेक्सट एपिसोड मात या सुदियाप शुरजा नमस्कार